आज युवा कॉंग्रेस कुशीनगर के द्वारा पूरे जिले के विभिन विधान सभाओं में मशाल जलूस निकाल कर किसानों का समर्थन एवं सरकार का विरोध प्रदर्शन किया गया पड्रोना विधान सभा के खिर्किया चौराहे पर मसाल जलूस निकाला गया यूद कॉंग्रेस के जिला अध्यक्ष मुहम्मद जहीरूद्दीन ने कहा मौजुदा तानाशाही शासन ने किसान विरोधी काला कानून संसद में बिना किसी चर्चा के ही पास कर दिया था अब जब शीत कालीन सत्र चलने वाला था जिसमें निश्चित की संसद में विपक्ष के सानसद सरकार से इस किसान विरोधी बिल के उपर सपश्टी करण मांगने के साथ साथ जो हमारे किसान पूरे देश में अलग-अलग जगह और दिल्ली बॉर्डर पर इसका विरोध कर रहे हैं उस बात को संसद उठाते और सरकार की जवाब देही के साथ इसे वापस लेने की मांग भी अवश्य करते लेकिन भारतिय लोग तंत्र को मिटाने पर तली सरकार ने शीत कालीन सत्र को भंग करके देश के किसानों की मान को दबाना चाहती है लेकिन सरकार भूर रही है कि संसद उनका पर सरके किसानों की है जनता की है जिन पर अंतिम सांस तक संघर्ष होता रहेगा मसाल चलूस में पूर प्रदेश सचेवु पेंदर प्रताप सिंग अब्दुल हमीद इर्शाद अंसारी, मुस्लिम अंसारी, सुनीर सका, सिकिम अंसारी, फैजुल अंसारी भावेश तुलस्यान, सल्मान खान, अब्दुल्ला, मुन्ना, गुड्डू, इस्राफील, खुश् पासवान अन्वारूल हकादी मौजूद रहे, कुर्शिनगर पर रोना से एक खास रिपोर्ट कुर्शिन अन्वारूल